गुड मॉर्निंग एवरीवन बच्चों, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हम लोगों का अध्याय एक समाप्ति की ओर है और अध्याय एक में हम लोगों ने यूनिट वन से ज़ीरो से तीन साल के शिशुओं के विभिन्न प्रकार के विकासों के जानकारी विभिन्न प्रकार के विकासों के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त की। तो हम लोग इसमें अब कुछ प्रश्न उत्तर भी आवश्यक है जिसे हम लोग सॉल्व करेंगे। तो अभ्यास के प्रश्न हैं, जिसमें सबसे पहले है अति लघु उत्तरीय प्रश्न, यानी कि बहुत संक्षिप्त में इसका जवाब देना है। तो इसका पहला और एक बात और है कि कौन सा क्वेश्चन किस एग्ज़ाम में आ चुका है, इसके बारे में भी आप लोगों को बता दिया जाएगा। पहला सवाल है, वृद्धि से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर होगा, बालक के शारीरिक आकार व रूप में प्रगतिशील शारीरिक आकार व रूप में प्रगतिशील परिवर्तन को कहते हैं। क्या है? वृद्धि बालक के शारीरिक आकार व रूप में परिवर्तन, रूप में प्रगतिशील परिवर्तन को कहते हैं। यह परिवर्तन मात्रात्मक होती है। ठीक? ठीक है, दूसरा सवाल है, तीन वर्ष के बालक की औसत लंबाई क्या है? तीन वर्ष के बालक की औसत लंबाई क्या है? ये सवाल जो है जैक 2009 में पूछा जा चुका है। जैक अर्थात झारखंड एकेडमिक काउंसिल ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम में इसे पूछा गया है। तो इसका आंसर होगा, तीन वर्ष के बालक की औसत लंबाई क्या है? तो तीन वर्ष के बालक की औसत लंबाई 90 से 106 सेंटीमीटर की होती है। फिर है, बकवाद क्या है तथा यह किस आयु पर प्रारंभ होता है? क्या सवाल है, बकवाद क्या है और यह किस आयु पर प्रारंभ होता है? तो बकवाद कुछ विस्फोटक ध्वनियां बालक द्वारा अधिकृत होती है तथा यह बबलाने या बकवाद करने में विकसित होती है। यह शिशु में दूसरे या तीसरे माह से प्रारंभ हो जाती है। और यह ध्वनि क्या है? जैसे कू की आवाज़ निकालना या अपने मुख से गड़गड़ाहट की आवाज़ निकालना। तो अगले सवाल को हम लोग देखते हैं। समाजीकरण की एक परिभाषा लिखिए या सामाजिक विकास को परिभाषित कीजिए। ये सवाल भी जैक 2016 में पूछा जा चुका है।
तो आंसर है इसका, अपने व्यवहार को समाज की अपेक्षाओं के अनुरूप ढालने को सामाजिक विकास कहते हैं। सामाजिककरण एक प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक खाना, बोलना तथा खेलना सीखता है। इसका अर्थ समूह में अच्छा व्यवहार करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रियात्मक विकास का महत्व बताइए। ये क्रियात्मक विकास का महत्व बताइए। ये सवाल जो है जैक 2009, 11 और 14, ये तीन साल ये प्रश्न पूछे जा चुके हैं, जिसमें है इसका आंसर होगा शारीरिक व क्रियात्मक क्रियात्मक विकास बालक की क्रियाओं के क्षेत्र को बढ़ाता है। बालक खुद से अपने वातावरण को जानने व समझने की कोशिश करता है। वह नई वह नई नई कलाओं व क्रियाओं को सीखता है, जिससे उसमें आत्मविश्वास उत्पन्न होता है तथा वह आत्मनिर्भर का, आत्मनिर्भरता का अनुभव भी करता है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आयु पर बालक निम्नलिखित कार्य करता है? अर्थात किस आयु में बालक निम्नलिखित कार्य करता है, जैसे कि ठोड़ी उठाना और फुटबॉल खेलना। तो इसमें आयु बताना है बच्चे का, जैसे ठोड़ी उठाना किस उम्र में, किस आयु में करता है, कौन से माह में करता है, तो इसका आंसर होगा एक माह। और फुटबॉल खेलना ये बच्चे 21 माह में आरंभ करते हैं, ताकि उस समय तक उनके पैरों में काफ़ी संतुलन आ चुका होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आयु में शिशु निम्नलिखित क्रियाएं करता है? पहला है अपने सिर को ऊपर उठाना और दूसरा आत्मनिर्भर रूप से खड़ा होना। तो इसका आंसर होगा जैसे सिर को ऊपर उठाना, सिर को ऊपर उठाना बच्चे किस उम्र में करते हैं, तो जिस तरह से ठोड़ी उठाते हैं तो वैसे ही सिर भी उठाते हैं। तो एक माह में बच्चे जो हैं वो सिर उठाना आरंभ कर देते हैं, सिर को ऊपर की ओर उठाते हैं कुछ समय के लिए, चंद सेकंड के लिए। और दूसरा है आत्म आत्मनिर्भर रूप से खड़ा होना, खुद से खड़ा, बिना किसी सपोर्ट के, बिना किसी सहारे के कितने महीने में खड़े होने लगते हैं, तो 12 माह में शिशु आत्म आत्मनिर्भर रूप से खड़ा होना शुरू कर देता है। नेक्स्ट है, बालक के अस्थायी तथा अस्थायी दांतों की संख्या कितनी होती है? इसके बारे में हम लोग विस्तृत जानकारी प्राप्त कर चुके हैं।
बच्चे के विकास के अंतर्गत, अनुपातिक विकास के अंतर्गत। तो इसमें है बालक में अस्थाई दांतों की संख्या कितनी होती है और अस्थाई दांतों की संख्या। तो बच्चे के जो अस्थाई दांत होते हैं वह बत्तीस होते हैं और अस्थाई दांत जो होते हैं वो बीस होते हैं। नेक्स्ट है, एक वर्ष की आयु के बालक के भाषा की एक विशेषता बताइए। क्या है? एक वर्ष के बालक की आयु के, एक वर्ष की आयु के बालक के भाषा के विकास की एक विशेषता। भाषा विकास हम लोग पढ़ चुके हैं, तो एक वर्ष के बच्चे में भाषा विकास का कोई एक उदाहरण बताना है। तो इसमें है, एक वर्ष की आयु का बालक अर्थ के साथ एक अथवा दो शब्दों को बोल सकता है। नेक्स्ट है, शैशवावस्था से क्या आशय है? क्या क्वेश्चन है? शैशवावस्था से क्या आशय है? तो शैशवावस्था क्या हो गया, इसकी अवधि पूछी जा रही है, जो जन्म से दो सप्ताह की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक नवजात शिशु का भार दो किलोग्राम होता है। एक वर्ष तथा पाँच माह अर्थात डेढ़ वर्ष पर उसका भार बताएँ। ये मैथमेटिकल क्वेश्चन पूछा गया है उसी टाइप से। तो इसमें हम लोगों को देखना है कि जब बच्चे का भार, एक नवजात शिशु का जन्म, जन्मता बच्चा का भार जो है दो किलो है, दो किलोग्राम है, तो एक वर्ष तथा पाँच माह में अर्थात जब वो डेढ़ माह का, सॉरी डेढ़ साल का हो जाता है तब उसका भार बताना है। तो उस समय उसका भार लगभग 8.4 से 12.5 किलोग्राम का होता है। अगला क्वेश्चन है, नवजात शिशु के लिए सर्वोत्तम आहार क्या है? बताइए आप लोग, मालूम होगा शायद। तो नवजात शिशु के लिए सर्वोत्तम आहार माँ का दूध है। अगला है, जन्म के समय नवजात शिशु द्वारा की गई ध्वनि को क्या कहते हैं? ये भी सवाल 2010 में आ चुका है। तो देखते हैं, इसका आंसर होगा गड़गड़ाने जैसी आवाज़ निकालना। कैसी आवाज़ निकलता, निकालता है नवजात शिशु, या उस, उसे क्या कहा जाता है? तो गड़गड़ाहट की आवाज़ ना, गड़गड़ाने जैसी आवाज़ मुख से निकालता है वो। फिर सामाजिकता के क्या कारण है? ये सवाल भी 2011 में आ चुका है।
ये Bihar Bihar school examination board में 2011 में इसे पूछा गया था। तो इसका आंसर होगा, शिशु जब नए वातावरण और माहौल में आता है तब वह खुद को उसमें समायोजित करने का प्रयास करता है और धीरे धीरे समाज के लोगों द्वारा दी गई प्रतिक्रियाओं की नकल करता, नकल करके बहुत कुछ सीखता है, जैसे मिलजुल कर रहना, बांट कर खाना, सहयोग, आदर, सहानुभूति, सुख दुख में एक दूसरे का साथ देना इत्यादि। ये सभी चीज़ें बच्चे कहाँ से ग्रहण करते हैं? वो अपने समाज से इसे ग्रहण करते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, समेकित बाल विकास योजना के मुख्य कार्यक्रम कौन से हैं? क्या है? समेकित बाल विकास योजना के मुख्य कार्यक्रम कौन-कौन से हैं? ये सवाल भी 2012-14 में पूछा जा चुका है। तो ये क्वेश्चन जो है इस चैप्टर से संबंधित नहीं है, है ना? ये पढ़ना है आप लोगों को, लेकिन अगले चैप्टर में। तो लेकिन फिर भी इसका जवाब आप लोग जानिए। समेकित बाल विकास योजना भारत सरकार द्वारा राष्ट्र स्तर पर 1975 में प्रारंभ की गई थी। इस योजना योजना के अंतर्गत निम्नलिखित कार्यक्रम चलाए गए थे, जो इस प्रकार हैं। जैसे पहला था छह वर्ष तक के बच्चों का सर्वांगीण विकास, उसके बाद था बालकों के स्वास्थ्य को सुधारना, टीकाकरण व पोषण का स्तर सुधारना, मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक, शारीरिक व सामाजिक गुणों का विकास, फिर था बालकों की प्राथमिक शिक्षा, उसके बाद था गर्भवती माताएँ व धात्री माताओं की पोषण व स्वास्थ्य संबंधी सुविधाओं का ज्ञान देना और उसकी देखभाल भी करना। और लास्ट इसका जो कार्यक्रम था वो मातृ एवं शिशु मृत्यु दर को कम करना था, क्योंकि बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देने से मातृ शिशु मृत्यु दर बहुत बढ़ गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रियात्मक विकास से आप क्या समझते हैं? ये क्वेश्चन भी जैक 2012 में पूछा जा चुका है। तो क्रियात्मक विकास से आप क्या समझते हैं? इसका आंसर होगा, जैसे जैसे बालक का शारीरिक विकास होता है उसके स्नायु संस्थान, मांसपेशियां व हड्डियां भी विकसित और मजबूत होती जाती है। उनमें आपस में अधिक तालमेल भी होना आरंभ हो जाता है। बालक अपने शरीर पर नियंत्रण प्राप्त कर लेता है। अब शिशु अपने वातावरण को धीरे धीरे समझने भी लगता है।
उस और उसमें अपने अपने को अपने सामंजस्य और उससे वो सामंजस्य भी स्थापित करने की कोशिश करता है। ऐसे विकास को ही क्रियात्मक विकास कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़े हम लोग। अगला क्वेश्चन है, संवेग क्या है? बच्चों में पाए जाने वाले किन्हीं दो संवेगों को लिखें। संवेग क्या है? संवेग की परिभाषा। तो संवेग क्या है? इसका आंसर होगा, संवेग एक स्वाभाविक क्रिया है। यह भावनाएँ बालक बचपन में ही अनुभव करता है। संवेग में शारीरिक व मानसिक दोनों ही क्रियाएँ होती है। बच्चों में पाए जाने वाले निम्नलिखित संवेग हैं। तो क्वेश्चन में दो ही संवेग पूछ रहा है, तो इसमें हम लोग प्रसन्नता और क्रोध, ये दो तरह के संवेग बच्चों में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, जन्म के समय नवजात शिशु का वजन कितना होता है? शायद ये भी आप लोगों को याद होगा। जन्म के समय नवजात शिशु का वजन जो है वो 2.5 केजी से 3.5 केजी होता है। उसके बाद है अगला सवाल है, विकास को उदाहरण के साथ परिभाषित करें। विकास, वृद्धि और विकास हम लोग पढ़े थे, तो इसमें क्वेश्चन है कि विकास को उदाहरण के साथ परिभाषित करें। तो आइए देखते हैं इसका आंसर। विकास बालक में आने वाली सुव्यवस्थित, समानुपात व उन्नतशील परिवर्तन है, जो एक निश्चित लक्ष्य की ओर अग्रसर होता है। इसमें बालक की शारीरिक, मानसिक, सामाजिक व संवेगात्मक क्षमताएँ विकसित होती है। जैसे इसके उदाहरण है, पहला है विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। इसके बारे में जाने हम लोग। जैसे माँ के गर्भ में पहले हाथ और पैर विकसित होते हैं और फिर बाद में उनमें उंगलियाँ और नाखून आते हैं। और इसी तरह से दूसरा है, विभिन्न अंगों के साथ के विकास की गति भिन्न होती है। सभी विकास एक समान नहीं होते हैं, तो विभिन्न अंगों के विकास की गति भिन्न होती है। जैसे मस्तिष्क का विकास जो है वो आठ महीने तक होता है, सॉरी आठ वर्षों तक होता है, जबकि बुद्धि का विकास जो है वो बच्चों में सोलह वर्षों तक होता है। अगला सवाल है, समाजीकरण किसे कहते हैं? बच्चों में यह किस तरह होता है? समाजीकरण किसे कहते हैं? बच्चों में यह किस प्रकार होता है? ये भी क्वेश्चन आ चुका है जैक एग्जाम 2013 में।
तो आइए आंसर देखते हैं। समाज की परंपराओं रीति रिवाजों व जीवन मूल्यों को अपनाना ही समाजीकरण है या समाजीकरण कहलाता है। बच्चों में समाजीकरण की पहली शुरुआत अपनी माँ को मुस्कुराहट का प्रत्युत्तर मुस्कुराकर देना होता है। यहीं से वह अपने परिवार के जीवन मूल्यों, परंपराओं, धार्मिक विश्वास व समाज का महत्व सीखता है। सहयोग, आदर, सहानुभूति आदि को भी सीखता है। सुख सुख दुख में शामिल होना सीखता है। परिवार के बड़े तथा छोटे सदस्यों द्वारा यह बच्चों में विकसित होती है। जब बच्चे परिवार में होते हैं तो बहुत तरह की चीज़ें उन्हें सीखने को मिलती है। अगला सवाल है, एक वर्षीय बच्चे की भाषा के कोई दो गुण बताइए। क्या है एक वर्षीय बच्चे के भाषा के कोई दो गुण? भा, भाषा विकास से संबंधित है तो भाषा विकास के कोई दो गुण बताना है। तो <clears throat> इसका आंसर होगा, एक वर्ष का बालक अर्थ के साथ एक अथवा दो शब्दों को स्पष्ट बोल सकता है या इसका प्रयोग कर सकता है। और दूसरा है, साधारण निर्देशों को समझता है, विशेषकर यदि शाब्दिक या शारीरिक संकेत दिए जाएँ। अगला सवाल है, रिंकू अभी एक माह का है। एक छोटा बच्चा जिसका नाम रिंकू है, वो एक माह का है। दो वर्ष का होने पर उसके शरीर के अनुपात में कौन से ऐसे बदलाव आएँगे जो आसानी से देखे जा सकते हैं? एक छोटा बच्चा है जो सिर्फ अभी एक महीने का है और जब उसकी आयु दो वर्ष हो जाती है तो उसमें अनुपातिक विकास के बारे में पूछा जा रहा है, कौन सा ये अनुपातिक विकास होगा। तो आइए देखते हैं आंसर इसका। इसमें सबसे पहले लंबाई और भार में वृद्धि होगी, शरीर की अपेक्षा सिर का विकास धीमा होगा, शिशु के चेहरे में भी परिवर्तन आ जाता है। ये सब दिखते हैं। अच्छा, फिर है नवजात शिशु से आप क्या समझते हैं? नवजात शिशु हम लोग किसको कहेंगे? इसका आंसर होगा तुरंत का जन्म लिया हुआ शिशु या बच्चा। अगला है, जन्म के समय शिशु की औसत लंबाई कितनी होती है? इसके पहले हम लोग शिशु जन्म के समय शिशु के भार भार को बताए थे, लेकिन अभी ये क्वेश्चन है जन्म के समय शिशु की औसत लंबाई कितनी होती है, कितनी होगी? तो जन्म के समय शिशु की औसत लंबाई सामान्यतः 45 से चौवन सेंटीमीटर तक होती है। अगला सवाल है, वृद्धावस्था कब आरंभ होता है? तो ये 45 वर्ष के बाद की जो अवस्था होती है, वृद्धावस्था की अवस्था की शुरुआत की अवस्था होती है।
अगला सवाल है, भाषा विकास से आप क्या समझते हैं? ये भी क्वेश्चन आ चुका है राजस्थान बोर्ड में 2014 में। क्या है भाषा विकास से आप क्या समझते हैं? तो आइए देखते हैं। भाषा संप्रेषण का लोकप्रिय माध्यम है। भाषा के माध्यम से बालक अपने विचारों, भावनाओं तथा इच्छाओं को दूसरों पर व्यक्त करता है तथा दूसरे के विचारों, भावनाओं तथा इच्छाओं को समझ सकता है। क्या है? भाषा जो है अपने विचारों, भावनाओं और इच्छाओं को व्यक्त करने का माध्यम है। दूसरे को हम अपने मन के बात, अपने मन की बातों को बता सकते हैं और ठीक उसी प्रकार अगला व्यक्ति जो बोल रहा है उसे हम समझ सकते हैं। तो उसकी, इसके कुछ माध्यम है जैसे लिखित, मौखिक या सांकेतिक, ये तीन तरह से किया जा सकता है। इसी तरह से आइए देखते हैं अगला सवाल है, वंशानुक्रम क्या है? तो इसका आंसर होगा माता पिता से विकास के शील गुण, स्वभाव आदि जो बालक को प्राप्त होते हैं वह देर सबेर उन सीमाओं को प्राप्त कर लेता है, जैसे कि बालक की लंबाई, भार, शारीरिक गठन, बोलचाल, स्वभाव, रंग रूप इत्यादि। ये सब क्या है, बच्चे को अपने बुजुर्गों से, माता पिता से प्राप्त होता होता है। इसकी प्राप्ति शिशु अपने वंशजों से करता है। आइए अगला सवाल देखते हैं। बालक के अस्थायी तथा स्थायी दांतों की संख्या कितनी होती है? यह सवाल लगता है दूसरी बारी से दोहरा दिया गया है। तो बालक के अस्थायी तथा स्थायी अस्थायी दांतों की संख्या कितनी होती है? बालक के अस्थायी दांत 20 होते हैं और अस्थायी दांतों की संख्या जो है वो 32 होती है। इसके बाद हम लोग देखते हैं अगला सवाल क्या है, किस आयु में शिशु शिशु का भार दोगुना और तिगुना होता है? हम लोग शिशु के भार और लंबाई का चार्ट भी देखें अपने अध्याय से संबंधित, जिस समय हम लोग इसको इस पे अध्ययन कर रहे थे तो उसमें भार और लंबाई का चार्ट भी दिया हुआ था। तो इसमें क्या है, किस आयु में शिशु का भार दोगुना, दुगुना किस उम्र में होता है और तिगुना किस उम्र में? तो इसका आंसर होगा शिशु का जो ये भार है वो पाँच से छः महीने में दोगुना और एक वर्ष में तिगुना हो जाता है।
फिर है अगला सवाल है इस, इसमें शिशु के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित करने वाले दो मुख्य घटकों का उल्लेख कीजिए। शिशु के संज्ञात्मक विकास यानी कि ज्ञानात्मक मानसिक विकास के बारे में पूछ रहा है कि शिशु के संज्ञात्मक विकास को प्रभावित करने वाले दो मुख्य घटकों का उल्लेख करना। हम लोग इससे संबंधित चीज़ों को जाना है। तो इसमें आइए देखते हैं, शिशु के संज्ञा संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित करने वाले दो मुख्य घटक जो हैं वो निम्नलिखित हैं। पहला है वंशानुक्रम और दूसरा है शारीरिक स्वास्थ्य। तो इसके लिए हम लोग दो दो लाइन लिख सकते हैं इसमें। जैसे वंशानुक्रम है तो माता पिता से प्राप्त या अपने पूर्वजों से प्राप्त शील गुण सीमाएँ जैसे भार, लंबाई, शारीरिक गठन, बोलचाल, रूप, रंग इत्यादि बच्चे को प्राप्त होते हैं। ये वंशानुक्रम हो गया। और दूसरा है शारीरिक स्वास्थ्य कैसे प्रभावित करते हैं। तो जैसे अस्वस्थ रोगी बालकों की बौद्धिक क्षमता स्वस्थ बालकों की अपेक्षा कम होगी। अगर कोई बच्चा हर समय बीमार रहता है उस, उस तो क्या है, शारीरिक रूप से वो काफ़ी कमज़ोर हो जाता है। उस स्थिति में उसका जो विकास है वो बाधित हो जाता है। तो एक स्वस्थ बच्चे की अपेक्षा एक रोगी बच्चे का जो विकास होगा वो किसी भी तरह का विकास हो, चाहे वो शारीरिक, मानसिक, क्रियात्मक कोई भी विकास हो, वो बाधित हो जाता है। तो ज़्यादा अच्छा विकास कौन किसका होगा? जो स्वस्थ बच्चे हैं। तो यही शारीरिक स्वास्थ्य और वंशानुक्रम दो चीज़ इस पर काफ़ी प्रभाव डालते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, इसे हम लोग देखते हैं, सामाजिक मुस्कान से क्या तात्पर्य है? ये सामाजिक मुस्कान क्या है, है ना? तो बच्चों में सामाजिकरण की पहली शुरुआत तब होती है जब वह पहली बार अपनी माँ को मुस्कुराहट, मुस्कुरा, मुस्कुराता हुआ देखकर अपने उत्तर भी मुस्कुरा कर देता है। तो अपना जो प्रत्युत्तर है वो मुस्कुराहट के साथ देता है, मुस्कुराहट बिखेरता है बच्चा। तो पहली, पहला जो मुस्कान है बच्चों का, माँ के मुस्कान के प्रत्युत्तर में अपनी मुस्कुराहट को बिखेरना है। आगे देखते हैं हम लोग, शारीरिक विकास के मुख्य पक्ष कौन-कौन से हैं? तो शारीरिक विकास के मुख्य पक्ष निम्नलिखित हैं। इसका आंसर होगा शिशु का भार, लंबाई, शारीरिक अनुपात इत्यादि।
और इस चैप्टर से अति लघु उत्तरीय प्रश्न का ये लास्ट क्वेश्चन है, शिशु के समाजीकरण प्रक्रिया के लिए कौन-कौन सी सामाजिक संस्थाएँ जिम्मेवार होती है? हम लोग सामाजिक विकास में एक समाजीकरण भी पढ़े हैं, जिस उसके बारे में जाना है। तो शिशु के समाजीकरण प्रक्रिया के लिए कौन सी सामाजिक संस्थाएँ जिम्मेवार है? इसका आंसर होगा, शिशु के सामाजिकरण प्रक्रिया के लिए निम्नलिखित सामाजिक संस्थाएँ जिम्मेवार है। तो इसकी शुरुआत सबसे पहले परिवार से होती है। परिवार में शिशु का जन्म होता है और वहीं से बच्चे में समाजीकरण शुरू हो जाता है। तो पहला परिवार है, उसके बाद जैसे जैसे बच्चे का विकास होता है वो घर से बाहर निकलते हैं तो अपने आस पड़ोस में, फिर विद्यालय, इस तरह से विद्यालय, इसके अलावा भी कई स्वयंसेवी संस्थाएँ हैं जैसे क्रेज, बालवाड़ी इत्यादि। तो बच्चों, आज हम लोगों ने अपने प्रथम अध्याय से यानी फर्स्ट लेसन से कुछ प्रश्नों के सवालों को हल किया जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न थे। अगले वीडियो में हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्न इसी चैप्टर से संबंधित है, जिसमें इस इससे थोड़ा बड़ा आंसर होगा क्वेश्चन का, तो उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को।